आहा एक हजार पांचो करोड मिट्टू मेरा आधा हिस्सा कभी देगा अभी देता हूँ पैसा ले जा रहा था बोजी नहीं समाल पाया कोटे इससे हमें एक बात समझ में आती है पैसा चुराने से स्यादा पैसा ले चाना मुश्किल है मरेंग्यों के बिट्टू को फोन कर यह इस वक्त क्यों फोन कर रहा है वो नहीं कर रहा है कोई करा रहा है तीन कंटेनर मगाओ और पैसा एक पर लाद दो उस इससे पहले कि वो समझे कि पैसा किस कंटेनर में है शिप पिलाग के देश से निकल जाओ और तुम इंडिया में एक तुद्टू कोरिन एरपोर्ट है अजीब ना मैंना वहाँ से श्रिलंका दस मिनिट दूर है तुम पैसा लेके शिप से जाना और मैं फ्लाइट से जाओंगा फिर इस लड़की का के है इसे तो दिव्यानी संभाल लेगी कॉल ट्रेस के हिसाब सो किसी इंडर्स्ट्री ले रहे कि गोडाउन के आसपास हैं अगर वो फोन उठाता है तो सई जगा का पता चल जाएगा हमें फॉरन वहां पहुंचना होगा वहां जाएंगे अभी निकलेना तो भी आधी रात को पहुंचेंगे तब तक तो वह देश छोड़कर जा चुका होगा हेलिकॉप्टर से जाएंगे हेलिकॉप्टर भाड़ा कौन देगा उसका है बैंक के लुटेरे फ्लाइट और शि करोगे भीक मांग लूंगा जरूरत पड़ी तो पैर पढ़ लूंगा मुझे मारा तुने छोड़ूंगा ने तुझे इस मामले में मेरा कोई हाथ नहीं वैसे घर चलोगे तो मेरी बेटी मरमपट्टी कर देगे ना मैं तुम्हें जानता हूं ना तुम्हारी बेटी को हो तसली लाखों में एक जमाई मिला था तुर्वादी ना शादी इसके ओकाती क्या है यह होना रहे क्या है तो ड्राइवरी बस बहुत हुआ तारू मॉडू बंद राख यह है आपका नमबर वन रिडियो स्टेशन रिडियो मेची 98.3 FM मैं हूचेट पटागरू पूरे शहर में उन्हें ढूनेगे कहां इंडस्ट्यल एरिया से पोर्ट के और जो रोड जाती है उस पर पैचानेंगे कैसे इतना पैसा तो किसी कंटेनर में जाएगा वो रहे पर यहां तो तीन कंटेनर्स है, इन तीनों में से पैसा किसमें होगा? सिंपल है सर, पैसा काफी है, वजन भी ज्यादा होगा, कंटेनर के टायर दबे होगा औरेंज वाले कंटेनर में हो सकता है, वो कहां जा रहे है, उस पर नजर रखिए, एक बारा मुतर जाएं फिर बताता हूँ लेकिन तुम्हारी बेहन उनके कब्जे में है, सर, पैसा पोर्ट पहुंचने तक वो मेरी बेहन को कुछ नहीं करेंगे, पाइलोट डाउँ देखो, देखो, रोट पहुंचने का पीछा कीजिए, किस तरफ जा रहा है, इस्ट की तरफ जा रहा है, ड्राइवर कौन हो, धनुश कोटी, धनुश कोटी, तब तो पैसा उसी में होना चाहिए, छोड़िये का मत, उसे पोर्ट जाने से तुम रोकोगे कैसे, वो मुझ पर छोड़ दीजिए, हेलो, कहा है तू, बीच रास्ते में हूँ, एक्जाक्टली कहां पर है, गाड़ी बन पड़ गई है, सेंट अलफान्सा स्कूल के बाहर हो, मेरी बात सुन, जल्दी से जा, सेंट अलफान्सा स्क अलफान्सा स्कूल कर रहे है, रोड ब्लॉग है, और ट्रक भी रुगिया, अब अभी वह घुमा रहा है, लेप जा रहा है, राइट राइट में जा रहा है, एमजी रोड की तरफ जा रहा है, वहां पर अपना कोई दोस्त है, अरे पिंटू होगा ना, पिंटू वहाँ प पागल हो गया क्या, मौमद पर चाय फैक, मेरे उपर चाय फेकी, है, सर, यहां पर लोग चाय से रड़ रहे है, बहुत भीड जमा होगी, मैं अकिला नहीं समान सकता, और फोर्स बेजी है, फॉरण, वो ट्रक लेप जा रहा है, या राइट जा रहा है, यूटन लेकर वो बहुत तेजी से जा रहा है, रवी, दस मिनट में वो फ्लाइओर पर पहुच जाएगा, और वहां से वो बिना रुके पोर्ट चला जाएगा, अब क्या करें, उससे रोपता हूँ, क्या पूरा टाइम रेडियो मिर्ची सुनता रहता है, रहने दे, मुझे रेडियो मि मिर्ची लिसनर्स की ट्राफिक अपडेट, बोर्ट को जाने वाले फ्लावर पर हेवी ट्राफिक है, तो अगर आप उस रास्ते से जाएगे, तो आप भन सकते हैं, और अपनी मंजिल पर पहुचने के लिए लेट हो सकते हैं, तो आईए सुनते आग लगाना सिर्फ मैं कर रहा हूं, चल राइट लेले, फिर से राइट, अगर आईट, तो आइट, नाइट लेले, फिर से राइट, पोछ गये खेंगे, तो आईट अट, नाइट बास्त, विड़ लेले, तो अगर लेले, बोर्ट पोछ गये, क्या? वहाँ रिष्च यह तो वही पहुच गया राव जहां से इसने पैसे चुराइए थे एक भी पैसा तु नहीं ले जा सकता अब तुरुक, तुरुक में आया रवी, रवी, अब तहां जा रहे हो बिट्टु अब पोर्ट की तरफ जाएगा न, वहीं दी एंड करूँगा उसका रवी, रवी मैं पोर्ट चलो, पोर्ट चलो ये आटो नहीं है, कि कहीं पर भी मोर दो अब चलो बिट्टो, तुमारा आदमी नहीं आया थनुश कोटी, मैं पहुँच रहा हूँ करूब बिट्टो, जाएगा वहीं हाँ हॉप और नहीं है यह उपार वा कर वो जह ठाइब are they हुआ yum हुआ। हाग хझ ह्ट तुर्च मैं ब ब रुछ चलो व्यांजे ह lij घुह आाद में हाछ कि अरे बाए अरे अहां है कि कभर्दारों से नीचे उतरातो मैं उसका फैन हूं वो हमेशा टॉप पर ही रहेगा कुल ! कुल ! कि अरब से कि अज्य चाप आज freel कर दो मिलर्भ कर दो हो फड़ फड़ कर दो हो अ अच्छुद है गच्छुदE गड़ अब डव्पुद व हुखòng अब अब सुछ सास भूल गई ना अस्तमा भी इसको थाक्यू मारेगा पुछे इंसान के सिंदेगे इतनी आसानी से नहीं मिलती है हमारे जैसे लोग लड़ते नहीं बात करते हैं मुद्धे पर आते हैं इस साले को मार दो मापकरो जो मन में आया वो करूप मैं तो चला मैं जा रहा हूं माल डाला जब उसे बात करनी थी तो कोली क्यों चलाई दर दो देखो जाने दो मुझे जाने दो तुम्हारी बहन का है मैं बताता हूं मत बता कोई ज़रूरत नहीं है मुझे गुसा मतला अता माच आज की शाम इस शहर की जैसे ही पहली लाइट चले की तेरी बेहन मारती जाएगी मरवा दे यह पागल हो गया तूब में जूट नहीं बोणां तो उसे मारेगा मार उसे मार चरमार ना ए iz psychiatric क्वशा और गुसा होने का हग भी नहीं यह क्याँ वो तेरी बेहन फार्क मुझे इसे बचा गभरा तो नहीं गभरा तो नहीं हूँ आभी क्यों मुझे बचा लूँ है सर यह मार देगा मुझे अरे रे हतकड़ी लाना तो भूली गया कच्छे का नाड़ा भी चलेगा मैंने भगूंगा इस कच्छे को जेल में संभाल के रखने का क्या फाइदा है सर पहले इसे कपड़े दो इतवार को ओमलेट दो बुधवार को बिर्यानी दो गवर्मेंट के खर्च पर एश करेगा मैं प्योर वेजिटेरियन हूं सर मारना मत वरना फस जाओगे बॉडी मिलेगी तो फसूंगा ना सर मचलियां खा जाएंगी हमारे अलावा किसे पता चले तो हमारने पर तुम्हें कोई मेडल नहीं मिलेगा छोड़ो इसे मैं अपनी कोई फिकर नहीं जैसे हो तेरी बात मारो छोड़ो इसे फेग दो ये कर कि इस कमीने के लिए रूल्स नहीं है शरीफ लोगों के लिए रूल्स बनाएं शान्त हो जाओ रभी रभी जुख जाओ बिट्टू अब आपको मेडल मिलेगा सर मेडल मिले या ना मिले अगर मैं इसे नहीं मारता तो ये तुम्हें मार देता ऐसा नहीं होता सर उसकी गन में गोली भी तो होनी चाहिए ना इसका मतलब वो गन खाली दी खाली गन फेक कर ड्रामा कर रहे थे तो क्या मैं इसे मार कर जेल चला जाता है सोच भी कैसे सकते हैं अब कहां बहन को बचा नहीं को बचा अब कर दो कि आवाज से कहें वो तुम्हारी बहन को नुक्सान न पहुंचाए कबराईये मत सर वो गूंगी बहरी है इसे पकड़ी काम आई क्या अब तुमने उस जवान लड़की के बनले मेरा हाथ क्यों थाम लिया एक खुबसूरा जवान लड़की और इस बुड़े के हाथ में कोई फर्क नहीं क्या एक तो तुम्हारी जवान बचाओ उपर से तुम इते ने से क्यों आए रवी रवी देखो गोली बचलाना में एक चो ताता नननाता प्यालाता बत्ता हूं और वो रवी बड़ा-बदमाश है रवी रवी मुंगफली खा लिया हाथ में रखिए वाइडा आ कहीतने सिंग अब ख़ड़े क्यों है अब मुझे जरा ये बताओ कि तुमने ज्योतिश कहां पड़ी है तुम्हें कैसे पता चला कि तुम्हारी बहन यहीं होगी बिट्टू नहीं तो बताया था आज कि शहर की जैसे ही पहली लाइट चले कि तेरी बहन मारती चाहिए इस शहर की शाम की पहली लाइट है लाइट हाउस इतनी टेंशन में भी तुम्हारा दिमाग कैसे चलता है एक्जाम के सवाल का जवाब तो हर कोई देता है लेकिन असली हीरो वो है जो जिन्दगी के जवाब देता है